एक लीडिंग प्रोडक्शन हाउस से बैंग, पैपराजी से बैंग, एवन एक क्रिमिनल कम्प्लेंड लेकिन फिर भी आक्टर्स श्रद्दा कपूर की फैन फॉलविंग हमेशा से ही उज रही है और अब स्री टू के इनॉर्मल सक्सेस के बाद तो कहानी कुछ और ही है तो बहुत कम लोग जानते हैं कि श्रद्दा कपूर की जो डेब्यू मूवी थी न, वो 2011 में आई लव का दियेंड नी वलकि 2010 में आई तीन पत्ती थी जिसमें उनका एक छोटा सा रोल था, बट उनकी तारीफ हुई थी उस रोल में मूवीज आपको YRF के साथ ही करनी पड़ती हैं, उस बीच में आप किसी और प्रडक्शन हाउस या किसी और डिरेक्टर के साथ कोई मूवी नहीं कर सकते हो तो reportedly श्रद्धा कपूर ने औरंगजे मूवी को छोड़ कर आशिकी 2 साइन कर ली थी, जिसकी वज़े से यश्राज बैनर ने उन्हें आगे की मूवीज में काम देना बंद कर दिया था इवन जो रोल काट्रीना ने थक्ज ओफ इंदुस्तान में प्ली किया था, वो उरिजिनली श्रद्धा कपूर को ओफर हुआ था और उन्होंने वो भी डिक्लाइन कर दिया था, जिससे उनका एलेजिट फॉल आउट हो गया था विद अधित्य चोपडा लेकिन इतने बड़े प्रोड़क्शन आउस से फॉल आउट होने के बाद भी श्रद्धा कपूर ने स्टोली अंस्टेडिली अपने आपको स्टैबलेश किया और इसलिए आज के टाइम पे उन्हें वॉलिवूड की वन अफ दो मोस्ट इंफ्लूएंशल आक्रसिस भी मान जाता है अब तुम यह सोच रहोंगे कि श्रद्धा कपूर ने ऐसा क्या क्या जो वो साइलेंकली वॉलिवूड को रूल कर रही है तो देखो इसका सबसे पहला रीजन है वर्सेटालिटी इन रोल्स उन्होंने आज तक जितने भी रोल्स प्ले किये हैं उनमें सब में करने देते हैं तो कहने का मतलब यह है कि उन्होंने अपनी जो डाइवर्सनेस है जो अपनी अडाप्टेवलिटी है अलग-अलग जॉन्रा में फिट होने की वो अपने रोल्स के थुरू पोट्रे किया है इवन शोकेसिंग हर सेलेक्टिव चॉइस जिससे उन्होंने अलग कंपनी जिन्हों रे रिपोर्टेडली एक क्रिमिनल कंप्लीन फाइल की थी अगेंश रदा कपूर अगर तुम्हें इस इंसिजिंट के बारे में पहले से बता था तो इसके बारे में और क्या डीटेश वह पता एं वह भी कॉमेंट में बताना सेकेंड जो रीजन है वो है smart career choices तो अगर आप श्रदगपूर की career trajectory उठा के देखोगे ना तो आपको एक pattern मिलेगा of smart career choices अगर आप उनकी filmography देखते हो तो आपको यही दिखेगा कि वो commercial movies and content driven movies को balance करके चलते हैं जिससे वो mass audience और critics दोनों को ही cater करके चलते हैं तो यह जो balance उनोंने बनाया है वो over the period of time उनोंने grow किया है कभी full-fledged movie, कभी कोई cameo कभी-कभी तो songs में भी special appearance तो यह जो उनकी strategy रही है ना उससे industry में जो उनकी presence है वो बहुत जादा steady रही है unlike over exposure, जैसे कुछ actors दरजन पर movies तो कर लेते हैं लेकिन उसमें से जो कुछ अच्छी movies भी होती हैं वो भी सफर कर बैठती हैं because over exposure तो picture है कम करो पर अच्छी करो जिनको recognition भी मिले तो next reason मुझे लगता है वो है consistent performances भले आज तक उनको कोई national award winning performance उन्होंने नहीं करी है लेकिन फिर भी उन्होंने जितनी performances करी है वो consistent रही है और हर picture हर role में जो उनका performance रहा है वो बहुत ज़्यादा solid रहा है जिससे audience भी जल्दी connect कर पाती है जो उनका screen presence है वो बहुत natural रहता है और इसलिए वो एक relatable actor बनी रहती है जाए 3 में उनका चोटा सा role रहा हो या फिर चिचोरे में उनका जो भी role रहा हो उनकी movies को critical acclaim के साथ-साथ commercial success भी मिल जाता है कुछ एक दो को छोड़के लेकिन overall जो उनका career graph है वो काफी stable रहा है और इसलिए जो next reason है वो है उनका social media presence जिससे वो अपने fan से तो connected रहती है लेकिन relevant भी रहती है और जो उनकी down to earth personality and relatability है उससे वो अपने साथ वो star kid वाली image लेके नहीं चलती अपने fans को reply करती है और इसलिए उनकी इतनी massive following है जिससे उनको influence भी मिलता है reach भी मिलता है और इसलिए वो brands and filmmakers के लिए भी likeable choice बन जाती है बट उनकी इतनी rapidly increasing fan following से एक चीज और निकल के आ रही है अभी recently release हुई 3.2 के बाद कुछ interviews हुए जिसमें एक credit war चल रहा है between Shraddha Kapoor and Rajkumar Rao जिसमें ये काज आ रहा है कि Shraddha Kapoor का 3.2 में रोल छोटा था बट उनको जो popularity मिल रही है वो बहुत जादा मिल रही है जिसके वज़े से जो दूसरे actors का काम था ना वो overshadow हो गया है तो इस credit war पे जब अपार शक्ति कुराना से पूछा गया तो उन्होंने ये बोला कि मैं इस पे कुछ बोलूँगा नी बात खुलेगी तो दूर तक जाएगी मैं कुछ बोलना नहीं चाहूँगा audience जो कहे वो सही है इवन उन्होंने ये भी add किया कि जो credit battle होता है ये usually एक PR गेम होता है और इस पे वो कोई comment नहीं करना चाहेंगे बट साथ साथ में उनके जितने भी co-stars हैं उन्होंने उसको प्रेज किया और यहीं बोला कि स्ट्रीटू को अब जो भी प्यार और सक्सेस मिल रहा है तो उसके बीच में ये सारी चीजें नहीं आनी चाहिए तो तुम में से जिसने भी स्ट्री या स्ट्रीटू देखी है उसमें पता होगा कि श्रदा कपूर का क्या रोल रहा है वस्स जो उन्हें अब popularity मिल रही है क्या वो justified है नहीं है क्या तुमारे opinions हैं thoughts हैं वो comment करके बताना और इसलिए जो next reason है वो थोड़ा सा popularity based ही है तो next reason है pan India appeal जो भी श्रदा कपूर का crossover potential है उससे उन्होंने सिर्फ Hindi speaking audience को नहीं बलकि pan India level पे अपनी presence establish करने की try करी है जैसे कि उन्होंने collaborate किया था with प्रभास, इंसाहो और भी कुछ multilingual movies में उन्होंने इस type के roles play किये हैं जिससे वो अपनी एक pan India image भी establish करना चाहती है great move तो मुझे लगता है कि उनके लिए से Bollywood important नहीं है but she wants to go beyond Bollywood as well and जो last reason है वो मुझे थोड़ा सा contradictory लगता है as compared to जो मैंने से पहले reason side किया था एक तरफ तो उनका social media game इतना ज़्यादा strong है लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ अगर आप देखो ना तो उनकी private life बहुत ज़्यादा low की है and यही next reason है unlike उनकी जो और contemporaries है Shraddha Kapoor अपनी personal life को बहुत ज़्यादा private रखती है even उनको इतना private रहना पसंद है कि एक बार तो इस चकर में पापराजी ने उन्हें बैन कर दिया था तो starting starting में जब Shraddha Kapoor नई थी इंडस्ट्री में तो दो बार उन्होंने ऐसा किया कि जो भी फोटोग्राफर्स उनकी फोटोस क्लिक करने आये थे कुछ events पे उन्होंने उनको डॉच कर दिया और वो बिना फोटोस क्लिक कराये ही वहां से चली गई जिसके प्रोटेस्ट में पापराजी ने रियाक्ट किया और श्रद्धा कपूर पे एक बैन इंपोस कर दिया तो जब एक विलन की success party थी और stage पे सारे actors खड़े थे तो वहां पे पेपराजी ने मना कर दिया कि जब तक श्रद्धा कपूर stage पे रहेंगे तब तक वो pictures क्लिक नहीं करेंगे इवन उनके manager और co-actor सिधात मलोतरा ने try किया पैप्स को convince करने का बट उनोंने वो बैन रहने दिया और वहां पे उनके pictures क्लिक नहीं करें तो अब टाइम बाद अपराजी ने वैन लिफ्ट कर दिया था तो अब तुम यह सोच रहोंगे कि इस लो की अप्रोच या फिर प्राइवेट रहने की अप्रोच से श्रद्धावपूर को क्या benefit मिलता होगा तेखो सबसे पहली चीज तो यह कि उनके around एक mystery हमेशा बनी रहती है और जो भी public का attention है वो उनकी काम पे जादा होता है रादर दन her personal life जिसकी वज़े से जो उनका genuine talent है उसे लोग appreciate करते हैं फिर चाहे वो dancing हो चाहे वो singing हो या चाहे वो accents हो Sometimes it would be French, sometimes it would suddenly be British And शायद यही reason है कि उनने criticize नी किया जाता as a nepotism product in Bollywood रादर जो भी उनकी fan following है वो बहुत जादा genuine है And on and off camera वो humble रहते हैं वो अपने साथ कोई भी ऐसे starry tantrums नी carry करती यह कुछ reason से जिससे मुझे लगता है कि Shraddha Kapoor जो है वो Bollywood में धीरे-धीरे बहुत जादा rise कर रही है And अगर तुमारे thoughts इस सबसे different हैं तो क्यों है, क्या है वो भी comment section में जरूर बताना अगर आपको इस टाइब को content पसंद आ रहा है चैनल पसंद आ रहा है तो वीडियो को like कर सकते हो चैनल को subscribe कर सकते हो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए Goodbye